ओम शांति। आज ही हम सुना रहे हैं कि श्री राम और श्री कृष्ण में दोनों में क्या अंतर है और दोनों में शक्तिशाली कौन है। वैसे हिंदू धर्म से जुड़े हुए जो भी हो, चाहे भारत में हो या भारत के बाहर किसी भी देश में हो, जो हिंदू धर्म से जुड़े हुए हैं, चाहे श्री राम हो या श्री कृष्ण हो, दोनों को ही भगवान के अवतार के रूप में जानते हैं और दोनों को ही एक ही समान समझते हैं। लेकिन शास्त्र के अनुसार श्री राम को त्रेता युग में अवतार होते हुए दिखाया है और श्री कृष्ण को द्वापर युग में अवतार होते हुए दिखाया है। तो दोनों में शक्तिशाली किसको दिखाया है उसको यहाँ हम स्पष्ट कर रहे हैं। लेकिन सृष्टि का रचयिता स्वयं भगवान निराकार परमात्मा ब्रह्मा कुमारी संस्था में आकर जो नई बात सुनाते हैं उसको हमें समझना है। स्वयं परमात्मा का सुनाते हैं कि श्री कृष्ण की आत्मा सबसे इस सृष्टि में सबसे सतप्रधान आत्मा है और सबसे शक्तिशाली आत्मा है। इसीलिए श्री कृष्ण को शास्त्रों में भी बहुत शक्तिशाली दिखाया गया है। श्री कृष्ण का जन्म होते ही भले बड़े बड़े असुर आए, पूतना आए, अकासुर, बकासुर, कोई भी असुर आए, श्री कृष्ण को कभी भी हार होते हुए नहीं दिखाया। हमेशा श्री कृष्ण विजयी रहे और हंसते खेलते हुए विजयी रहे। श्री कृष्ण को कभी भी दुखी होते हुए, मूझते हुए नहीं दिखाया गया है। कभी भी आप श्री कृष्ण का चित्र देखेंगे कैसे दिखाया जाता है, उसको डांस के पोज में दिखाया जाता है, मुरली बजाते हुए दिखाया जाता है। डांस कौन कर सकते हैं, मुरली कौन बजा सकते हैं? जिनको खुशी है, खुशी होती है तभी डांस करते हैं। जिनको गम है, दुख है, वो डांस नहीं कर सकते, वो खुशी में मुरली नहीं बजा सकते हैं। इसीलिए श्री कृष्ण का कभी भी आप चित्र देखेंगे वो डांस के पोज में मुरली बजाते हुए हंसते खेलते इस स्वरूप में दिखाया जाता है। भले ही बड़े बड़े असुर थे, लेकिन कृष्ण उनके आगे भले ही बहुत छोटे थे, लेकिन छोटा होते हुए भी हंसते खेलते सबको खत्म कर दिया। उनको एक एक बड़े बड़े असुर को खत्म करना उनके लिए जैसे चुटकी का खेल था। इस प्रकार से श्री कृष्ण को बहुत शक्तिशाली दिखाया गया है। और mahabharat के कृष्ण चरित्र में एक दृश्य दिखाते हैं कि इंद्र ने एक बार अहंकार में आकर ऐसा बरसात बरसाते हैं कि पानी ही पानी कर देते हैं। और श्री कृष्ण अपना गोकुल गांव को बचाने के लिए गोवर्धन पर्वत को एक अंगुली में ही उठा दिया था। तो ये जो कुछ दिखाई गई हैं ये सब श्री कृष्ण को शक्तिशाली दिखाने की एक निशानी दिखाई गई है। वास्तव में कोई गोवर्धन पर्वत को एक अंगुली में उठाने की बात नहीं है, ये शक्ति की निशानी दिखाई गई है।
और श्री कृष्ण के लिए ही गायन है कि सर्व गुण संपन्न, सोलह कला संपन्न, संपूर्ण निर्विकारी, मर्यादा पुरुषोत्तम, ये जो गायन है वो सिर्फ श्री कृष्ण के लिए ही गायन है। लेकिन श्री कृष्ण के भेंट में श्री राम को कैसे दिखाया जाता है? राम का चित्र आप कभी भी देखेंगे वो राम के साथ तीर धनुष के साथ ही दिखाया जाता है। तीर धनुष किसके पास होता है? जिनके पास कोई समस्या है, कोई लड़ाई का कोई मामला है, कोई युद्ध का कोई मैदान है, इस प्रकार से कोई संकट है, तभी तीर धनुष के साथ ही दिखाया जाता है। इसलिए राम को तीर धनुष के साथ ही दिखाया जाता है। राम को कभी भी डांस करते हुए या मुरली बजाते हुए इस प्रकार से कभी भी चित्र नहीं दिखाया जाता है। वैसे ramayan में आप देखेंगे श्री राम को कभी दुखी होते हुए दिखाया गया है, कभी चिंता में होते हुए दिखाया गया है, कभी कोई शक्तियां कम होते हुए दिखाया गया है, किसी का सहारा लेते हुए दिखाया गया है, बंदर सेना का सहारा लेते हुए दिखाया गया है, हनुमान का सहारा लेते हुए दिखाया गया है। अर्थात राम को कोई सहारे के आधार पर विजयी होते हुए दिखाया गया है। अर्थात श्री कृष्ण से राम को कम शक्तिशाली दिखाया गया है। कहते हैं सीता अपहरण होने के बाद राम और रावण के साथ संघर्ष चलता है और रावण का एक बेटा मेघनाथ आकर राम और लक्ष्मण को दोनों को ही नागपास में बांध देते हैं और बेहोश कर देते हैं। तो ये जो कुछ बताए गए हैं ये राम की शक्ति के कम होने की निशानी बताई गई है। इसलिए भले दोनों ही अवतार पुरुष थे, लेकिन दोनों में से श्री कृष्ण को सबसे शक्तिशाली दिखाया गया है, राम को उससे कम शक्तिशाली दिखाया गया है। अगर आपको ये सारी बातें समझ में आई तो आपके संपर्क में जो भी है सबको इस वीडियो को शेयर करने में आप मदद कीजिए। ओम शांति।